Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज अपने मैथ्स के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर 16 करने जा रहे हैं। Leetcode नंबर 2849, मीडियम लेवल का क्वेश्चन है, बट एक्चुअली में ये क्वेश्चन काफ़ी छोटा है, बन जाएगा बहुत छोटे सोल्यूशन से, बट वहाँ तक आना एक चैलेंज है। ठीक है, determine if a cell is reachable at a given time. Okay, काफ़ी इरिटेटिंग लगा होगा बहुत लोगों को जब उन्हें पता चला होगा कि कैसे सॉल्व करना है इसको, इसीलिए बहुत सारे डिसलाइक्स है इस क्वेश्चन में। ठीक है, बट एप्टीट्यूड के लिए बड़ा ही सही क्वेश्चन है, एप्टीट्यूड में आपसे पूछा जा सकता है ये। ठीक है, तो देखते हैं मैं कै-, मैंने कैसे पकड़ा इसको, और मुझे भी हिंट की ज़रूरत पड़ी, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे अभी। Determine if a cell is reachable at a given time. You are given four integers S X S Y, ये स्टार्टिंग पॉइंट का कोऑर्डिनेट है और ये एंडिंग पॉइंट का कोऑर्डिनेट है, and a non integer time integer T, ये मेरा टाइम दे रखा है। देखो यहाँ से मैंने पकड़ लिया बहुत चीज़ें। एक तो मैंने देखा कि इन्फिनिट टू डी ग्रिड है, और दूसरा मैंने देखा कंस्ट्रेंट बहुत ज़्यादा हाई है, मतलब टी की वैल्यू भी बहुत बड़ी हो सकती है, एस एक्स एफ वाई सारी भी बहुत बड़ी हो सकती है, और ये इन्फिनिट दे रखा है। तो मुझे यहाँ से कुछ कुछ डाउट होने लग गया कि भाई ये नॉर्मल तरीके से नहीं बनने वाला। ये बोलता है कि आप एस एक्स एस वाई से स्टार्ट करो, each second you must move to any of its adjacent cell. मान लेते हैं अगर आप इस सेल पर हो, अगर आप इस सेल पर हो तो आप या डायगनली भी जा सकते हो, इधर भी, इधर भी, इधर भी, इधर भी, ऊपर नीचे हर जगह एडजेसेंट होना चाहिए। और एक सेकंड लगता है किसी दूसरे सेल में मूव करने में। बट इसमें एक और पंगा पता है क्या बोल दिया कि किसी भी सेल को आप दोबारा विजिट कर सकते हो और मल्टीपल टाइम्स विजिट कर सकते हो। तब मेरे, मेरा जो शक था वो और क्लियर होने लग गया कि ये पक्का इतना हाई कंस्ट्रेंट दे दिया है, बहुत बड़ी बड़ी वैल्यू है टी की, आप कंस्ट्रेंट चेक करो, और इन्फिनिट टू डी ग्रिड दे दिया है, तो normal B F S D F S से नहीं बनेगा ये। फिर भी हम देख लेंगे उ-, उस अप्रोच को भी, काफ़ी सिंपल है। ट्रू आपको रिटर्न करना है अगर आप एफ एक्स एस वाई में पहुंच पाए, ये आपका स्टार्टिंग है, ये आपका एंडिंग है, F X X Y after exactly T second. अगर आप एग्जैक्टली टी सेकेंड में पहुंच सकते हो एफ एक्स एक्स वाई में, नहीं पहुंच पाते हो तो फॉल्स रिटर्न कर दो। A cells adjacent cells are the 8 cells around it that share at least one corner with it. वही मैंने बोला ना कि मान लेते हैं कि अगर आप यहाँ खड़े हो तो 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, ये आठों आपके लिए एडजेसेंट सेल हुए हैं। ठीक है, लेकिन एक बड़ा गंदा सा चीज़ दे दिया इधर कि आप किसी भी सेल को मल्टी सेवरल टाइम्स विजिट कर सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है। मतलब समझ रहे हो, एक तो इन्फिनिट ग्रिड दे दिया और बोलता है कि किसी भी सेल में मल्टीपल टाइम्स विजिट कर सकते हो, तो मतलब ख़त्म ही नहीं होगा वर्स्ट केस में। इन्फिनिट है तो सब तो एंड ही नहीं होना है अगर हमें नहीं मिलता है तो अपना एफ एक्स और एफ एफ वाई, और टी मान लेते हैं बहुत बड़ा टी दे दिया है तो, तो पूरे टाइम के लिए मैं चलता ही रह जाऊँगा, है ना, इस इन्फिनिट बोर्ड में। एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पर।
एस एक्स टू है, एस वाई फोर है, मतलब टू कॉमा फोर पर ये जो है लोकेटेड है, ये है मेरा टू कॉमा फोर है, ठीक है। और जो एफ है फिनिश जो है वो सेवन कॉमा सेवन मान के चलते हैं, ठीक है, ये जो है सेवन कॉमा सेवन है, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि क्या छः सेकंड में आप पहुँच सकते हो एस एक्स से एस वाई। तो पहले देख लेते हैं, आंसर है इसका यस, पहुँच सकते हैं। देखो कैसे, यहाँ से आप इधर आ गए, एक दो तीन, ठीक है, चार पाँच, छठे सेकंड में यहाँ चले गए, ओके। क्योंकि देखो डायगोनली भी तो मूव कर सकते हैं ना, क्वेश्चन में बोल रखा है, ये तो क्लियर हो गया। अच्छा अब एक बात बताओ, इसका आंसर ट्रू तो होगा, ये मुझे समझ में आ गया, ठीक है। तो ब्रूट फोर्स तो बड़ा सिंपल है ना, देखो ब्रूट फोर्स तो बहुत सिंपल है, सिंपल बी एफ एस या डी एफ एस स्टार्ट कर दो एस एक्स और एस वाई से, ठीक है। और जैसे ही आप एडजेसेंट सेल में मूव करते हो टाइम को घटाते रहना, ठीक है। अगर टाइम ज़ीरो हो गया तो ये चेक कर लो कि क्या आप एफ एक्स और एफ वाई पे पहुंच चुके हो, ठीक है, या फिर आप एफ एक्स और एफ वाई पे जब पहुंचे तो क्या टाइम ज़ीरो है कि नहीं, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा B F S D F S है, वो मैंने लिखा था, मैं सिंपल एग्जाम्पल Test cases तो पास हो रहे थे, बट बहुत बड़े बड़े एग्जाम्पल्स हैं, है ना, Test cases है जो कि पास मतलब वो टाइम लिमिट एक्सीड दे देंगे, ठीक है। मतलब मैंने क्या बोला कि सिंपल सा डी एफ एस लिखूंगा, ठीक है, वहाँ पर S X S Y F X F Y और टाइम भेजता रहूँगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं ये लिख दूंगा कि अगर मेरा टाइम ज़ीरो हो जाता है, ओके, तो मैं ये चेक कर लूँगा कि इफ़ जो जहाँ पर मैं हूँ अभी क्या वो बराबर है एफ एक्स के and S Y is equal to equal to F Y के, अगर है तो मतलब मैं पहुँच गया गिवन टाइम में, ट्रू रिटर्न कर दूंगा, एल्स फॉल्स रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है तो भैया आठों डायरेक्शन में मूव करो, आठों डायरेक्शन में मूव करने के लिए डी एफ एस कॉल करो एक बार एस एक्स प्लस ज़ीरो और S Y, F X F Y तो चेंज नहीं होगा, वो आपका टारगेट है, और टी माइनस वन करना, ठीक है। एस सॉरी ज़ीरो और यहाँ पर प्लस वन कर दो, इससे क्या होगा देखो तो आप यहाँ पर थे तो आप इधर मूव कर जाओगे। सिमिलरली ऊपर मूव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, D F S S X minus one करना पड़ेगा और ये एस वाई रहेगा, ठीक है। सिमिलरली नीचे मूव करने के लिए D F S S X plus one करना पड़ेगा और ये एस वाई रहेगा। सिमिलरली लेफ्ट मूव करने के लिए एस एक्स और S Y minus one and so on. तो आठों डायरेक्शन का आप लिख सकते हो, ठीक है। इतना ना लिखने के लिए आप एक सिंपल सा फॉर लूप भी लिख सकते हो। अभी मैं कोड आपको दिखा दूंगा, तो वहाँ पर मैंने इतना अलग-अलग ना लिखने की बजाय मैंने एक सिंपल सा फॉर लूप लिख दिया है जो कि इन सारे डायरेक्शंस को फाइंड करके डी एफ एस हिट कर देगा हमारे लिए, ठीक है। बट यार देखो ना, बहुत मेहनत हो रही है इस कोड में, इतनी बार डीएफएस कॉल कर रहे हैं और इन्फिनिट बोर्ड है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि आप किसी भी सेल में मल्टीपल टाइम्स विजिट कर सकते हो, ठीक है, तब तो ख़त्म ही नहीं होना। अगर मान लेते हैं टाइम की वैल्यू बहुत बड़ी हुई तब तो कभी ख़त्म ही नहीं होगा। तो जिन लोगों को कंस्ट्रेंट देखना और समझना आता है ना, वो तुरंत समझ गए होंगे कि ये ब्रूट फोर्स का क्वेश्चन नहीं है, आप D F S B F S से नहीं बना सकते इसको, इतना ज़्यादा कंस्ट्रेंट है ना। डेफिनेटली उनका मन दौड़ा होगा कि ओ वन की तरफ ही होगा इसका सोल्यूशन मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। तो मैंने एक हिंट देखा, उसमें लिखा था कि ये ओ वन में बन सकता है, तो फिर वहाँ से मैंने सोचना स्टार्ट किया, ठीक है। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ यहाँ बताता हूँ, ठीक है, देखो ध्यान से। इस एग्जाम्पल में क्या बोला था कि टाइम जो है ना सिक्स में पूछ रहा था, टाइम सिक्स में पहुँच सकते हो क्या, आंसर ट्रू था। अगर मैं बोलूँ टाइम सेवन में पहुँच सकते हो क्या, देखते हैं ना। मैं यहाँ पर आया, दो तीन चार, अब तो मैं एक स्टेप लूँगा तो एफ के पास जा सकता हूँ, बट मुझे सेवन में पहुँचना है, तो अभी तक चार सेकंड ही हुए हैं। तो यार मैं टाइम वेस्ट कर सकता हूँ ईजिली, क्योंकि मैं किसी भी सेल में मल्टीपल टाइम विजिट कर सकता हूँ। अभी चार सेकंड हुए ना, तो पाँच, इधर ही टाइम वेस्ट करूँगा, छः, एक सेकंड बचा है, ठीक है यहाँ आ जाओ, सात सेकंड हो गए। अब मैं पूछूँगा कि भाई क्या तुम आठ सेकंड में भी पहुँच सकते हो? डेफिनेटली तुम पहुँच सकते हो आठ सेकंड में भी। फिर देखो कैसे, क्वेश्चन मैं क्या कर रहा हूँ, क्या आठ सेकंड में पहुँच सकते हो? हाँ पहुँच सकते हो, क्योंकि देखो एक दो तीन चार, भले तुम यहाँ पहुँच गए हो अपने फाइनल डेस्टिनेशन के करीब आ चुके हो, बट आपका टाइम सिर्फ चार है, आपको पहुँचना आठ सेकंड में, तो आप टाइम वेस्ट तो ज़रूर कर सकते हो। अब इधर ही टाइम वेस्ट करो, यहाँ यहाँ गोल गोल घूम लो, चार पाँच छः सात, अच्छा एक सेकंड बचा हुआ है, ठीक है, आठवें सेकंड में यहाँ पर आ गए। नौ में भी आ सकते हो, दस में भी आ सकते हो, क्योंकि आप टाइम वेस्ट तो कर ही सकते हो, यहाँ गोल गोल घूमने लगना और क्या, टाइम वेस्ट तो कर ही सकते हो, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया कि भाई एक चीज़ मुझे हिंट दिख रहा है यहाँ पर कि यार ये तो कितना भी टाइम दे दे वो तो पहुँच सकते हैं, ओके। अच्छा अगर अब मैं आपको बोलूँ कि ये बताओ कि क्या आप तीन सेकंड में पहुँच सकते हो, देखते हैं। तीन सेकंड में तो बड़ा मुश्किल लग रहा है। सबसे फास्टेस्ट तरीका क्या होता है कि डायगोनली भागो, क्योंकि डायगोनली आप है ना बहुत जल्दी भाग सकते हो। अगर हॉरिजॉन्टली वर्टिकली भागोगे तो एक बार ऐसे भागना पड़ेगा, फिर नीचे जाओगे तो वो लंबा रास्ता होगा ना, ऑब्वियस सी बात है। हाँ डायगोनली भागना चाहोगे तो डायगोनली भी अगर भागोगे तो एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड, चार सेकंड, पाँच सेकंड तो लगेगा ही लगेगा आपको, ठीक है, यहाँ पर पहुँचने में। बट यहाँ पर तीन सेकंड बोल दिया है तो ऑब्वियसली इसका आंसर फॉल्स है, तीन सेकंड में आप नहीं पहुँच सकते। तो क्या चार सेकंड में पहुँच सकते हो? देखते हैं। डायगोनली सबसे फास्टेस्ट तरीका है भागने का, एक दो तीन चार, लेकिन पाँचवें में पहुँच रहे हो आप, चार पे नहीं पहुँच सकते, तो चार का भी आंसर फॉल्स होगा, ठीक है।
तो पाँच पे पहुँच सकते हो? यस, पाँच तो मिनिमम टाइम है, उस पर तो पहुँच ही सकते हो। देखो एक दो तीन चार पाँच, है ना। लेकिन पाँच से कम अगर आपको टाइम दे दिया होता तो आपका आंसर नहीं आ रहा था। ग्रेटर देन या इक्वल टू फाइव है ना, तो आंसर हर बार ट्रू है। देखो time is equal to five में आप पहुंच सकते हो, ये मैंने आपको दिखा दिया। और ये एक्चुअली में मिनिमम टाइम है जिसमें आप पहुंच सकते हो, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच, क्योंकि आपने सबसे फास्टेस्ट रूट अपनाया, डायगनली भागे आप, है ना। छः, अगर पाँच पे पहुंच सकते हो तो छः में भी पहुंच सकते हो। एक दो तीन चार, यहाँ पाँच आ गए, छठे में यहाँ आ गए, टाइम वेस्ट कर लिया थोड़ा, ठीक है, ताकि टाइम इज इक्वल टू छः तक पहुँच जाऊँ, ठीक है। इसका मतलब पॉइंट क्या है कि मैंने जो मिनिमम टाइम निकाला था ना पहुँचने का, याद है कितना निकाला था? पाँच निकाला था। और वो कैसे निकाला था? डायगनली। सबसे फास्टेस्ट तरीका भागने का क्या है? डायगनली भागो, एक दो तीन चार पाँच। पाँच से अगर कम हुआ टाइम तो नहीं पहुंच पाओगे, ना चार पे पहुंच सकते हो, ना तीन पे, ना दो पे, ना एक पे, ठीक है। तो मिनिमम टाइम पाँच तो होना चाहिए, और उससे बड़ा हुआ तब भी हमेशा ट्रू होगा आंसर, हमेशा पहुंच पाओगे। क्योंकि आप मान लेते हैं मिनिमम, मान लेते हैं टाइम दस दे दिया है, तो ऑब्वियसली बात है पहुंच सकते हो ना, क्योंकि वो पाँच से बड़ा है, आपके मिनिमम टाइम से बड़ा है। तो कैसे पहुंच सकते हो? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। देखो टाइम वेस्ट कर लिया थोड़ा सा यहाँ पर, और दसवें सेकंड में मैं वहाँ चला गया अपने डेस्टिनेशन में, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि एक मिनिमम टाइम तो पक्का है, ठीक है, उससे अगर कम हुआ टाइम तो आंसर हमेशा फॉल्स होगा, मैं नहीं पहुंच पाऊंगा, even if you take the fastest path, diagonal वाला। अगर उस मिनिमम, अगर जो गिवन टाइम है मेरा, ये टी जो है वो ग्रेटर देन या इक्वल टू ये मेरा मिनिमम टाइम है, तो आंसर मेरा हमेशा ट्रू होगा, ठीक है। तो बात आती है कि मिनिमम टाइम कैसे निकालें, तो मिनिमम टाइम भी बहुत ईजी है। फास्टेस्ट पाथ मैंने आपको क्या बोला था, डायगनली कैसे जा सकते हो, ठीक है। तो कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको दिखाता हूँ जो Leetcode के एडिटोरियल में भी वो एग्जाम्पल्स दे रखे थे, उसका explanation मत देखना, बहुत ही कॉम्प्लेक्स करके दे रखा है, ठीक है। मैं आपको अपने तरफ से एग्जाम्पल्स समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, इन एग्जाम्पल्स को देखो। पहले वाले एग्जाम्पल के देखो, यहाँ पर एस जो है वो ज़ीरो कॉमा वन पर है और जो एफ है वो फोर कॉमा थ्री पर है। तो मैंने आपको क्या बोला था कि सबसे फास्टेस्ट तरीका क्या है डेस्टिनेशन में पहुँचने का, डायगनली भागो, क्योंकि आप जल्दी कवर कर पाओगे। डायगनली जाओगे तो देखो ऐसे ऐसे भाग पाओगे, इधर भाग गए फिर इधर आ जाओ, और क्या, तो देखो कितना टाइम लगा, एक दो तीन चार, है ना, चार लगा यहाँ पर। तो ओके, मैं यहाँ पर डायग्राम भी ड्रॉ करके रख देता हूँ। यहाँ पर चार मुझे लगा। तो आप कुछ एक थोड़ा सा लॉजिक समझो, इस एस को आप यहाँ पर खड़े हुए हो, ठीक है, आपको एफ जाना है, ठीक है, तो आप क्या चाहोगे कि आप जल्दी जल्दी सीढ़ी उतरो, एक सीढ़ी ये उतरे, एक सीढ़ी ये उतरे, एक सीढ़ी ये उतरे। आप ऐसे थोड़ी जाओगे कि पहले ऐसे दौड़ लिया फिर ऐसे दौड़ लिया, वो ऑब्वियस है आप वैसे नहीं जाओगे, राइट, कि पहले हॉरिजॉन्टल गए फिर वर्टिकल गए, नहीं, आप सीढ़ी उतरना चाहोगे, मतलब वर्टिकली आप डायरेक्ट उतरना चाहोगे नीचे, है ना, सीढ़ी बाई सीढ़ी। देखो तो एक काम करते हैं ना, वर्टिकल डिस्टेंस ढूंढ लेते हैं एफ और एस के बीच का, ठीक है। देखो पहले तो एक लाइन ड्रॉ करते हैं, इमेजिनरी लाइन, यहाँ पर एक ऐसे लाइन ड्रॉ किया और एक ऐसे लाइन ड्रॉ किया, तो एस और एफ के बीच का हॉरिजॉन्टल दूरी कितना है, देखो तो ये है हॉरिजॉन्टल दूरी, है ना। हॉरिजॉन्टल दूरी मतलब क्या हुआ, वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस। तो मैं लिख देता हूँ हॉरिजॉन्टल वाई कोऑर्डिनेट दोनों का क्या है, एक का तीन है और एक का एक है, तो एब्सोल्यूट वैल्यू निकाल लेते हैं, तीन माइनस वन का एब्सोल्यूट वैल्यू टू, है ना, A B S of three minus one, ये हॉरिजॉन्टल दूरी है दो, ओके। तो मैं यहाँ पर हॉरिजॉन्टल दूरी हमने निकाल लिया। वर्टिकल दूरी कितनी है, मतलब ये वाली वर्टिकल दूरी एस और एफ के बीच का वर्टिकल दूरी अगर ध्यान दो तो फोर माइनस ज़ीरो फोर है, ठीक है, वर्टिकल ज़ीरो दूरी फोर है। अब मान के चलते हैं इस एग्जांपल को देखो, ये मैं दूसरा एग्जांपल ले लेता हूँ, मैं ये ले लेता हूँ एग्जांपल, ठीक है। यहाँ पर ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पर है ये, और ये है टू कॉमा थ्री पर है, ओके। यहाँ पर पहले तो देखते हैं फास्टेस्ट तरीका क्या है पहुँचने का, एक दो तीन, तीन स्टेप में पहुँच सकोगे, मैंने मिनिमम टाइम तीन लगेगा, तीन से ज़्यादा अगर टाइम हुआ तब भी पहुँच सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी हॉरिजॉन्टल दूरी निकालने की कोशिश करते हैं। हॉरिजॉन्टल दूरी ये हो गया ना, दोनों का वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस, यानी कि three minus zero three. Vertical दूरी क्या हो गया, वर्टिकल दूरी मतलब ये वाला डिस्टेंस, ठीक है। देखो तो कितना है, वर्टिकल दूरी है two minus zero that is two, ठीक है। तो अब एक चीज़ ध्यान दो, यहाँ पर याद है मिनिमम टाइम कितना लगेगा पहुँचने में, वो तो मैंने आपको बता दिया था, हॉरिजॉन्टली भाग जाओ और क्या, एक दो तीन चार, ठीक है, चार लगेगा। यहाँ पर मिनिमम टाइम कितना लगेगा, मैं अभी मिनिमम टाइम की बात कर रहा हूँ, ठीक है, कि मिनिमम कितना फास्टेस्ट तरीके से आप पहुँच सकते हो। डायगनली भाग जाओ, एक दो तीसरा, मिनिमम टाइम तीन है, ठीक है। अब ध्यान देना, थोड़ा सा और आगे बढ़ो, यहाँ पर ही मैं एग्जांपल चेंज कर रहा हूँ, Leetcode का एग्जांपल मुझे इतना भी सही नहीं लगा, मैं अपना एग्जांपल यहाँ डाल रहा हूँ। देखो यहाँ ध्यान देना, मैं यहाँ पर इसका कोऑर्डिनेट क्या है, एस का ज़ीरो कॉमा थ्री है और एफ का कितना है भाई, टू कॉमा ज़ीरो है। यहाँ पर भी फिर से पहले तो निकाल लेते हैं मिनिमम टाइम कितना लगेगा।
कितना लगेगा देखना तो वर्टिकल भाग, सॉरी डायगोनली भागेंगे, एक दो तीन, तीन लगेगा, ठीक है। अब एक काम करते हैं, हॉरिजॉन्टल दूरी निकालते हैं। हॉरिजॉन्टल दूरी देखो तो क्या है, हॉरिजॉन्टल दूरी हो गया दोनों का वाई कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस, यानी कि three minus zero three. Vertical distance दोनों के बीच की कितनी है, वर्टिकल डिस्टेंस है ये वाली, यानी कि दोनों के एक्स कोऑर्डिनेट के difference two minus zero two हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर मान के चलते हैं एफ यहाँ पर है, ठीक है। अब इधर ध्यान देना कि इधर दोनों का हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दूरी पहले लिख लेते हैं। पहले देखते हैं ये ज़ीरो कॉमा टू पर है और ये है मेरा थ्री कॉमा टू पर है ना। तो हॉरिजॉन्टल दूरी कितना होगा, हॉरिजॉन्टल दूरी होगा अ, दोनों का वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस, यानी कि two minus two that is zero. Horizontal distance zero है ना, देखो एस और एफ क्योंकि एक ही लाइन पर है ये रहा, तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ज़ीरो है, वर्टिकल डिस्टेंस है दोनों के बीच में, है ना। तो देखते हैं वर्टिकल डिस्टेंस क्या है, वर्टिकल डिस्टेंस है थ्री माइनस ज़ीरो थ्री, है ना। और याद करो यहाँ पर अगर डायग्राम बना के भी देखोगे तो मिनिमम टाइम कितना लगेगा, इसमें आप डायरेक्ट नीचे उतर जाओ सीढ़ी में, एक दो तीन, आंसर तीन है। अब तुरंत आपको अभी पता चल गया होगा, आई थिंक आपने देख के समझ भी लिया होगा कि यहाँ पर मिनिमम टाइम लग रहा था चार, और यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दूरी को देखो टू कॉमा फोर है, दोनों में मैक्सिमम कौन है, फोर, वही मिनिमम टाइम के एग्जैक्टली इक्वल आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं, मिनिमम टाइम लग रहा था तीन, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिस्टेंस को देखो, दोनों में मैक्सिमम कौन है, थ्री, ये एग्जैक्टली इक्वल आ रहा है इसके, ठीक है। यहाँ पर देखो मिनिमम टाइम है थ्री, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिस्टेंस है थ्री और टू, दोनों में मैक्सिमम है थ्री, देखो एग्जैक्टली इसके इक्वल आ रहा है। यहाँ पर देखते हैं हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिस्टेंस है ज़ीरो कॉमा थ्री, मैक्सिमम है थ्री, जो कि एग्जैक्टली मिनिमम टाइम के बराबर है। तो इसका मतलब पता है क्या हुआ कि मिनिमम टाइम तो बड़ा आसानी से आप निकाल सकते हो, मिनिमम टाइम बहुत आसानी से निकाल सकते हो। क्या करोगे, मैक्सिमम ऑफ, ठीक है, मैक्सिमम ऑफ जो भी आपका हॉरिजॉन्टल दूरी है और वर्टिकल दूरी है, तो ये आपका मिनिमम टाइम निकला है, याद रखना, ठीक है। मिनिमम टाइम निकला है कि अगर इससे भी कम आपको इनपुट में, अगर इससे भी कम टी दे रखा है, मतलब इनपुट में अगर टी जो है वो लेस देन मिनिमम टाइम है, तब तो भाई हमेशा आंसर फॉल्स ही होगा ना, आप कभी नहीं पहुंच पाओगे। लेकिन अगर जो इनपुट में टी दे रखा वो greater than equal to mean time हुआ तो आंसर हमेशा ट्रू होगा। यहाँ तक क्लियर है? तो देखा हमने ओ वन टाइम में इसको सॉल्व कर दिया, ये ओ वन टाइम में निकल जाएगा। हॉरिजॉन्टल और मैक्स और वर्टिकल डिस्टेंस इजीली निकाल सकते हो। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कैसे निकालोगे, H is equal to absolute value of हॉरिजॉन्टल कैसे निकाल रहे थे याद है? वर्टिकल सॉरी वाई एक्सिस का डिफरेंस ये रहा हॉरिजॉन्टल दूरी ये है ना, ठीक है? दोनों के वाई कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस ले लो एब्सोल्यूट वैल्यू तो यानी कि S Y minus F Y का absolute value similarly vertical distance क्या होगा? दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट का, यानी कि S X minus F X का दूरी, ठीक है? ये हमने निकाल लिया। तो देखा जाए तो तीन चार लाइन का ही सोल्यूशन है ये, ठीक है? तो मैंने ना सिंपल सा ऐसा कोड लिखा, मैं आपको कोड भी लिख के दिखाई देता हूँ, ओके? तो मैंने क्या किया, मैंने एच निकाल लिया और मैंने वी निकाल लिया, ओके? मतलब स्यूडो कोड लिख रहा हूँ। उसके बाद मैंने मिन टाइम निकाल लिया is equal to maximum of H comma V. फिर मैंने खुशी खुशी लिख दिया कि इफ़ टी अगर लेस देन मिन टाइम है, ठीक है, तो मैं रिटर्न फॉल्स कर दूंगा। पॉसिबल ही नहीं है भाई, मिन टाइम से भी कम आपने टाइम दे दिया, कैसे पहुंच पाएंगे? नहीं पहुंच पाएंगे। लेकिन अगर टाइम जो है वो greater than equal to min time हुआ तो रिटर्न ट्रू कर देंगे, ठीक है। अब देखो ये तो मैंने सबमिट कर दिया, ओके, ये मैं इतना ही तक सोच पाया था, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मैं इतना ही तक सोच पाया था, लेकिन मेरा एक केस रॉन्ग होने होने लग गया। वहाँ पर मैंने हेल्प लिया, वहाँ पर मैंने हिंट लिया, वो मुझसे भी क्रैक नहीं हो पाया, एंड दैट्स टोटली फाइन, वो मेरे लिए भी लर्निंग एक्सपीरियंस है, ठीक है। मैं सैड हो जाऊँगा, रोने लगूंगा, अरे यार नहीं बना, क्या कर, ज़िंदगी बर्बाद हो गया, ऐसे नहीं करना है, ठीक है। मेरे को सीखने को मिला, that's why I am happy about that, ठीक है, दैट्स इंपॉर्टेंट. हर गलती को एज अ लर्निंग एक्सपीरियंस लो आप, ओके, यही मैं आपसे भी एक्सपेक्ट करता हूँ। तो देखो हमने एक चीज़ मिस कर दी और बहुत छोटा सा चीज़ है और वो एक तरह का कॉर्नर केस है, ठीक है। मान के चलते हैं कि ये इन्फिनिट ग्रिड है आपका, ठीक है, और आपका स्टार्टिंग पॉइंट है ना ये है, ये स्टार्टिंग है आपका, और आपका एंडिंग पॉइंट भी यही दे दिया है। ये एक कॉर्नर केस हो गया आपका, ठीक है। स्टार्टिंग पॉइंट भी यही है और एंडिंग पॉइंट भी यही है, और पता है टाइम ना आपको वन दे दिया है, यही कॉर्नर केस था कि हॉरिजॉन्टल दूरी भी ज़ीरो आ गया, वर्टिकल डिस्टेंस भी ज़ीरो आ गया। ऑब्वियस सी बात है दोनों का कोऑर्डिनेट सेम है ना, तो हॉरिजॉन्टल दूरी कैसे निकालते थे, S Y minus F Y, दोनों का कोऑर्डिनेट सेम है तो ज़ीरो आ जाएगा, ये भी ज़ीरो आ जाएगा, तो एच और वी ज़ीरो आ गया, ठीक है। हॉरिजॉन्टल भी ज़ीरो आ गया, वर्टिकल भी ज़ीरो आ गया, और टाइम वन दे दिया है। तो अब एक बात बताओ, टाइम क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन ये कहता है कि क्या आप इतने टाइम में अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच सकते हो?
ठीक है, इतने टाइम में अपने डिसीजन में पहुँच सकते हो। तो देखते हैं पहुँच सकते हैं कि नहीं। हम हर हर बार क्या करते थे, मिन टाइम निकाल लेते थे। मिन टाइम क्या होता था, maximum of H comma V, है ना। तो मैक्सिमम एच कॉमा ज़ीरो ही आ गया। ठीक है, अब एक चीज़ ध्यान दो, अब ज़ीरो आ गया, लेकिन मैंने क्या बोला था कि अगर जो टाइम है वो लेस देन मिनिमम टाइम हुआ, तो यहाँ टाइम देखो तो वन है, क्या वन लेस देन ज़ीरो है? नहीं, ऐसा तो नहीं है। ठीक है, तो हम तो रिटर्न ट्रू कर देते हैं, बट ट्रू नहीं है इसका आंसर। आप देखो क्यों, रीज़न समझो क्यों। आपको एक टाइम में पहुंचना है, तो आपने क्या किया ना, टाइम वेस्ट करने के लिए आप यहाँ से निकले और इधर चले गए। आप सोचा अच्छा चलो एक टाइम में ना मैं एक सेकंड वेस्ट करके वापस आ जाऊँगा, तो आप इधर आ गए। ठीक है, अब आपका टाइम हो चुका है ज़ीरो, क्योंकि आपके पास टाइम, अभी देखो ध्यान दो, एक टाइम आपने यहाँ आने में वेस्ट कर दिया ना, आपका एक टाइम तो उधर ही निकल गया। अब वापस आप आओगे कैसे, आपका लिमिट ही था time is equal to one second, आप वापस कभी आ ही नहीं पाओगे। ठीक है, भले अगर यहाँ पर टाइम टू होता ना तब आप आ सकते थे, क्योंकि देखो आप यहाँ पर थे, आप इधर जाते, एक टाइम लगा, एक सेकंड लगा, उसके बाद एक सेकंड और है आपके पास, देखो time is equal to two दे रखा था, तो आप क्या किए वापस यहाँ पर आ गए। ठीक है, लेकिन टाइम वन की वजह से ना आपका लिमिट जो है ख़त्म हो गया, जैसे आप बाहर निकले एक सेकंड तो निकलने ही में लग गया ना, इस सेल में जाने में एक सेकंड लग गया। ठीक है, तो ये, ये एक, बस एक कॉर्नर केस है, सिर्फ एक कॉर्नर केस है, वो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि इफ़, या तो इधर ही डाल देंगे, if H is equal to is equal to zero, horizontal दूरी भी ज़ीरो निकला एंड एंड वर्टिकल डिस्टेंस भी ज़ीरो निकला, इसका मतलब कि दोनों एक ही जगह खड़े हैं। ठीक है, लेकिन अगर टाइम वन हो गया उस केस में तब रिटर्न फॉल्स कर देना, क्योंकि पॉसिबल ही नहीं है ना। और वो मैंने आपको समझाया यहाँ पर कि यहाँ पर हो आप, आपको टाइम वन चाहिए, भले मिनिमम टाइम ज़ीरो है और आपका टाइम वन जो है मिनिमम टाइम से बड़ा है, तो आप आंसर ट्रू मत बोल देना। ठीक है, ये एक कॉर्नर केस है क्योंकि टाइम वन है तो आप किसी भी सेल में जाओगे बाहर टाइम वन कर के लिए, तो एक सेल में गए तो टाइम वन आपका उधर ही वेस्ट हो गया, आप इधर ही अटक चुके हो, अब आपके पास टाइम ही नहीं है, वापस आप आ ही नहीं सकते। यहाँ तक क्लियर है? तो बस यही एक कॉर्नर केस है जो मैं नहीं पकड़ पाया था। ठीक है, I think it's fine यार, इंटरव्यू में भी वो आपसे हंड्रेड परसेंट परफेक्शन नहीं खोजते हैं। अगर इतना भी आप सोल्यूशन बता देते हो ना one two three four five step वाला, that is more than enough. ठीक है, और हाँ ब्रूट फोर्स की तरफ मत जाना, क्योंकि कंस्ट्रेंट इतने हाई है कि इंटरव्यूअर भी सोचेगा कि इतने हाई कंस्ट्रेंट हैं, किसी भी सेल में मल्टीपल टाइम विजिट कर सकते हो, इन्फिनिट बोर्ड है, फिर भी आप क्यों D F S B F S लगा रहे हो। तो D F S B F S नहीं लगाना चाहिए था हमें इस क्वेश्चन पे। ठीक है, फिर भी मैं आपको कोड दिखा दूंगा, मेरे GithUb लिंक में देख लेना, डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। ठीक है, तो आई थिंक हमने कोड तो ऑलमोस्ट कर ही दिया, जल्दी से कोड करके इसको फिनिश करते हैं।
तो चलो इसका कोड करते हैं और फिनिश करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ब्रूट फोर्स दिखाया था जो मैंने किया था। ये देखो मैंने ये वाला किया था सिंपल। आ, ये यहाँ देखो फॉर लूप क्यों लगाया, ताकि मैं सारे डायरेक्शंस में ट्राई मार सकूँ, और सारे डायरेक्शन निकालने का ये शॉर्टकट होता है डायरेक्शन सरे से, ठीक है। ज़ीरो वन से क्या होगा, मैं राइट साइड जा पाऊँगा, वन ज़ीरो से, आ, ऊप-, नीचे जा पाऊँगा डाउन, ज़ीरो माइनस वन से left side, minus one zero से अप, ये diagonally left, diagonally right and so on, आठों डायरेक्शन में आप जा सकते हो। तो उसी को फॉर लूप लगा के मैंने देखो बार बार इसी को कॉल किया है, डी एफ एस ही कॉल किया है, है ना। हाँ, यहाँ पर एक चेक मार दिया कि अगर कोऑर्डिनेट लेस देन ज़ीरो हो जाए तब रिटर्न फॉल्स कर दो, क्योंकि कोऑर्डिनेट कभी भी लेस देन ज़ीरो नहीं है, इन्फिनिट बोर्ड है ये देखो यहाँ पर, ओके। और टाइम अगर ज़ीरो हो जाए तो देख लो कि भाई आप फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुँच चुके हो कि नहीं पहुँचे हो तो फॉल्स रिटर्न कर दो, पहुँच गए तो ट्रू रिटर्न कर दो। बड़ा सिंपल था ये कोड, बट ऑब्वियस सी बात है इसको सबमिट करने पे झटका लग जाता है क्योंकि ये बहुत ही बड़ा कंस्ट्रेंट है, ये देखो, ओके। तो इसको क्लियर करते हैं और जो हमने सीखा है बिल्कुल वैसे ही सॉल्व करते हैं। सबसे पहले निकाल लेते हैं हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मतलब दोनों के वाई कोऑर्डिनेट्स का दूरी, absolute value of starting of y minus finishing of y. Similarly vertical distance निकाल लेते हैं, absolute value of starting of x minus finished f of x, ठीक है। और इससे पहले ये देख लेता हूँ कि अगर horizontal is equal to is equal to zero है and and vertical is equal to is equal to is equal to zero है and and t is equal to is equal to one दे दिया अगर, मतलब स्टार्टिंग और एंडिंग दोनों सेम ही कोऑर्डिनेट पर है और टाइम वन दे दिया है, तो रिटर्न फॉल्स कर देंगे, कभी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है तो मैंने आपको बोला था कि मैं मिन टाइम निकाल लूँगा। मिन टाइम क्या है, maximum of horizontal distance and vertical distance, ठीक है। अगर जो गिवन टाइम है वो लेस देन मिन टाइम हो गया तब तो पॉसिबल ही नहीं है पहुंचना, ठीक है, उससे ज़्यादा दो तो चलेगा। रिटर्न लास्ट में क्या कर देंगे, रिटर्न ट्रू। अगर लेस देन मिन टाइम नहीं है तो greater than equal to min time होगा तो रिटर्न ट्रू कर देंगे उस केस में। सबमिट करके देखते हैं, hopefully we should be able to pass all the test cases. ये ओ ऑफ वन में हमने कर दिया है, ठीक है। तो कोई भी डाउट होता है raise in the comment section, try to help you out. See you in the next video, thank you.